Ayodhya में 22 जनवरी को राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होगी। भगवान राम के आगमन पर देश भर के मंदिरों से उपहार भेजे जाएंगे। केरल के प्रसिद्ध श्री पद्मनाभ स्वामी मंदिर द्वारा भगवान राम को उपहार स्वरूप ओनाविलु भेंट किया जाएगा। ओनाविलु एक पारंपरिक वाद्य यंत्र है जो छोटे धनुष के आकार का होता है। राम तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के प्रतिनिधियों को सौंपा जाएगा ओनाविलु। जिस ओनाविलु को भगवान राम को उपहार स्वरूप भेजा जाएगा, उसे गुरुवार सुबह से भक्त भी देख सकेंगे। पद्मनाभस्वामी मंदिर के पुजारी और मंदिर प्रशासन समिति के सदस्य इस ओनाविलु को श्री राम तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के प्रतिनिधियों को एक समारोह में शाम साढ़े पांच बजे सौंपेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Ayodhya में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होंगे। 22 जनवरी को ही मंदिर के गर्भगृह में भगवान राम की मूर्ति स्थापित और प्राण प्रतिष्ठित की जाएगी। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के अनुष्ठान शुरू। श्री राम मंदिर निर्माण समिति के अध्यक्ष नृपेंद्र मिश्र ने बुधवार को बताया कि प्राण प्रतिष्ठा का शुभ मुहूर्त 22 जनवरी को दोपहर साढ़े बारह बजे का है। काले पत्थर की बनी रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। इस मूर्ति को मैसूर के मूर्तिकार अरुण योगीराज ने बनाया है। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के लिए अनुष्ठान मंगलवार से शुरू हो गए हैं और 22 जनवरी तक चलेंगे। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल होने के लिए देश भर में 11,000 से ज्यादा लोगों को निमंत्रण भेजा गया है। कार्यक्रम में शामिल होने वाले सभी मेहमानों को एक विशेष उपहार भी दिया जाएगा। लक्ष्मीकांत दीक्षित के नेतृत्व में पुजारियों की एक टीम प्राण प्रतिष्ठा के सभी अनुष्ठान पूरा करेगी। उल्लेखनीय है कि पद्मनाभस्वामी मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है और भगवान राम को भी भगवान विष्णु का ही अवतार माना जाता है। पद्मनाभ स्वामी मंदिर का इतिहास बहुत पुराना है और पुराणों में भी इसका जिक्र है। श्रीमद् भागवत के अनुसार बलराम भी इस मंदिर में आए थे और उन्होंने यहाँ के पवित्र सरोवर पद्म तीर्थम में स्नान भी किया था। ऐसे ही और महत्वपूर्ण जानकारी और फैक्ट्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें।